कुंभ राशि के आकाशीय वृत्तांत 2024 यानी कि सन 2024 के कुंभ राशि का राशिफल में आपका स्वागत है। आगामी वर्ष की ग्रही घटनाओं और वार्षिक राशिफल में मैं डॉक्टर विनय बजरंगी आपका मार्गदर्शक स्वागत करता हूं। सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि आकाश पर किस प्रकार से जो हमारे ग्रह हैं वो छाए रहेंगे और कौन-कौन सी ग्रही घटनाएं जो हैं वो प्रमुख होंगी जो कि आपके जीवन को थोड़ा बहुत परिवर्तित कर सकती हैं। देखिए, जैसे मैंने कई बार बतलाया कि शुक्र, सूर्य, चंद्रमा और बुध हर महीने हर रोज राशियां परिवर्तित करते हैं, लेकिन इस साल 1 मई को गुरु जो है वो वृषभ राशि में प्रवेश करेंगे। शनि 30 जून को वक्री यानी कि उल्टे हो जाएंगे। अक्टूबर में गुरु वक्री हो जाएंगे और 15 नवंबर सन 2024 को शनि मार्गी हो जाएंगे यानी कि दोबारा ठीक हो जाएंगे। लेकिन शनि इस पूरे वर्ष कुंभ राशि में ही रहेंगे, कहीं और नहीं जाएंगे। एक बात आपको बता दूं कि इस साल 4 ग्रहण लगेंगे जो कि प्रमुख होंगे। 2 तो चंद्र ग्रहण लगेंगे और बाकी 2 जो हैं वो सूर्य ग्रहण होंगे। चंद्र ग्रहण मार्च और सितंबर में लगेगा, जबकि सूर्य ग्रहण अप्रैल और अक्टूबर में लगेंगे। इसका मतलब यह हुआ कि इस वर्ष आपके लिए अपने जीवन के अंदर अभूतपूर्व परिवर्तन लाने के लिए विभिन्न दिन होंगे जब गुरु राशि परिवर्तन कर रहे होंगे, शनि वक्री हो रहे होंगे, वो दिन जब चंद्र ग्रहण और सूर्य ग्रहण लगेंगे। यानी कि यदि कुछ ठीक हो रहा होगा तो उसको बढ़ाया जा सकता है, कुछ ठीक नहीं हो रहा होगा तो उसको संतुलित करके ठीक किया जा सकता है। यदि आपको लगता है कि ठीक नहीं चल रहा तो आपको इन दिनों का विशेष तौर से लाभ लेना वांछनीय होगा। तो आइए देखते हैं कि कुंभ राशि वालों के लिए पूरे वर्ष की थीम क्या रहेगी। Let us discuss about the theme for Aquarius राशि।
देखिए, कुंभ राशि के लोग जो हैं वो आमतौर पर सहनशील और मिलनसार होते हैं। समझदारों की कैटेगरी में इनको रखा जाता है और बहुत खुले विचारों के लोग होते हैं। इनको लोगों से मिलना जुलना पसंद है, सतर्क रहते हैं, लेकिन कल्पनाशील भी होते हैं। वे अपने स्वतंत्र आचरण के कारण जीवन में आत्मनिर्भर बने रहने का प्रयास करते हैं। नैतिकता में विशेषतः विश्वास रखने वालों की ये एक कौम होती है और यदि किसी चीज को नीतिगत रूप से सही नहीं पाते हैं तो विद्रोही भी हो जाते हैं। इसके अतिरिक्त इनमें बुद्धि और दूरदर्शिता का अद्भुत समावेश होता है। अब आपके लिए ये सन 2024 एक अच्छा वर्ष रहेगा। शनि जो है वो अपने स्वयं की राशि में आपके लग्न में स्थित होंगे, जहां ये शश नामक राजयोग बनाते हैं। ये स्थिति जो है अत्यंत लाभकारी होती है। पूरे वर्ष आप चारों ओर से लाभ प्राप्त कर सकते हैं। गुरु आपके तृतीय और चतुर्थ भाव पर प्रभाव बनाएंगे। अच्छा, ये स्थिति भी अत्यंत लाभप्रद है। राहु का गोचर आपके दूसरे भाव में रहेगा, जहां पर यह आपकी वाणी, खानपान और धन को प्रभावित करेगा। साल का हर माह आपके लिए विभिन्न विभिन्न परिणाम लेकर आता है और आएगा भी। प्रमुख ग्रह चाहे आपको अच्छे या बुरे कैसे भी फल प्रदान कर रहे हो, लेकिन फिर भी इन परिणामों को बदलने की आप असीम शक्ति रखते हैं और वो शक्ति जो है वो लगातार सूर्य, शुक्र और चंद्रमा के बदलने के कारण बनती है। इसीलिए जो एक थीम है, इसके अलावा आपको ये जानना चाहिए कि हर महीना आपके लिए कैसा रहेगा। तो आइए जानते हैं कि आपकी राशि के लिए यानी कि कुंभ राशि के लिए वर्ष 2024 के विभिन्न महीने कैसे रहने वाले हैं। शुरुआत करेंगे सबसे पहले महीने यानी कि जनवरी की।
जनवरी सन 2024 आपके लिए किस प्रकार से रहने वाला है। देखिए, वर्ष की शुरुआत में गुरु ग्रह आपके तीसरे भाव में होंगे। यहां ये आपके पराक्रम, वैवाहिक सुख और सौभाग्य को मजबूत कर रहे हैं। गुरु ग्रह की यह स्थिति अत्यंत लाभप्रद मानी जाती है। आप साल की शुरुआत शुभ समाचार से होती है ऐसे में। और मजे की बात यह है कि महीने के बीच में आपको प्रमोशन मिल सकता है, वित्त मजबूत हो सकता है। हालांकि आप किसी असामान्य तरीके से धन की प्राप्ति तो कर सकते हैं, लेकिन आपको इस महीने खर्चों के ऊपर अंकुश रखना पड़ेगा, नियंत्रण लगाना पड़ेगा। मजे की बात यह है कि विदेश यात्रा के बहुत प्रबल संयोग बन रहे हैं। प्रेम यदि करते हैं तो प्रेम संबंध और गहरे होंगे। और यदि किसी को प्रपोज करना चाहते हैं, मन में कुछ आपके अभी मन में कुछ उपापोह है कि पता नहीं होगा कि नहीं होगा, तो ये समय अच्छा है। विवाह के लिए भी ये समय आपके लिए बहुत अच्छा है। तो जनवरी के बाद आइए देखते हैं कि जो फरवरी का माह है वो आपके लिए कैसा रहने वाला है। देखो, फरवरी के अंदर आपको जो है अहंकार आएगा, क्योंकि जनवरी में आपने बहुत अच्छा किया होगा तो फरवरी में अहंकार आ जाएगा। और ध्यान दीजिएगा कि राहु दूसरे भाव में आपको परेशान कर सकता है, आपकी वाणी के अंदर नेगेटिविटी भर सकता है। लोग आपकी वाणी के अंदर ऐसा लगेगा जैसे दंभ आ गया है। और महीने के बीच में आते आते सूर्य और शनि की युति जो है वो एक मानसिक द्वंद्व दे देगी, और इन सब के चलते दाम्पत्य जीवन में भी कुछ कमी आ सकती है। संयम और समझदारी की बहुत आवश्यकता रहेगी इस महीने आपसे। मंगल 12वें भाव में आपको आक्रोश दे रहा है, जिसके कारण आप किसी की सुनेंगे ही नहीं, बहुत जल्दी नकारात्मकता यानी नेगेटिविटी का शिकार हो जाएंगे। देखिए, पॉजिटिविटी बना के रखिए। घर में एक शमी का पौधा लगाइएगा और सामने वाले पक्ष की सुनिएगा।
तो चलिए चलते हैं मार्च सन 2024 में ये कैसे रहने वाला है। मार्च सन 2024 में सतर्क बने रहने की आवश्यकता है। देखिए, सबसे पहले तो सूर्य और शनि की युति और उसके बाद राहु और सूर्य की युति अच्छा संकेत नहीं देती है। आपके धन व व्यक्तित्व पर अशुभ संकेत मिल रहे हैं। सप्तमेश का लगातार अशुभ ग्रहों के प्रभाव में होने से जीवन साथी को मानसिक और शारीरिक पीड़ा मिल सकती है आपके कारण। और तुर्रा यह है कि चंद्र ग्रहण लगने वाला है, आपको मानसिक चिंताएं देगा। तो ध्यान दीजिएगा कि कोई भी महत्वपूर्ण निर्णय लें उससे पहले सलाह ले लीजिएगा। पिता से आपकी अनबन भी हो सकती है, उनके साथ जितनी भी अनबन हो जाए उनके स्वास्थ्य का ध्यान अवश्य रखिएगा, थोड़ी सी परेशानी मुझे नजर आती है। चलते हैं 2024 अप्रैल कैसा रहने वाला है आपके लिए, कुंभ राशि के लिए। अप्रैल के शुरुआत में ही गुरु अस्त हो रहे हैं। इतने बड़े ग्रह का अस्त होना सुखों में कमी ला सकता है आपके लिए। अप्रैल में सूर्य ग्रहण भी होगा जो आपके नौवें भाव में लगेगा। आपको धर्म की राह नहीं छोड़नी है, पिता व गुरुओं का सम्मान करना है, ये उपाय है भाई। 1 अप्रैल को गुरु अस्त हो जाएंगे और 4 मई को उदित होंगे। इस समय बहुत ज्यादा शुभ कार्य मत कीजिएगा, यानी कि कोई भी कार्य जिसमें विस्तार होता हो उसको मत कीजिएगा, आपके लिए परेशानी का कारण बन सकता है ये सब, समझ रहे हैं आप। खर्चे और बीमारियों में मन उलझ सकता है, कठिनाइयां आ सकती हैं। इस समय मन की स्थिरता बहुत जरूरी है, तो इसके लिए हमारे द्वार खुले हैं, आप ज्योतिषीय परामर्श ले सकते हैं और आगामी वर्ष की रूपरेखा आप बना सकते हैं, वरना आपके लिए परेशानी हो सकती है। आइए देखते हैं कि मई सन 2024 आपके जीवन में क्या गुल खिलाने वाला है।
देखिए, मई के प्रारंभ से ही गुरु ग्रह आपके सुख के भाव में गोचर करेंगे। यह आपके लिए बहुत अच्छा समय है। आपको चारों ओर से शुभ समाचार मिल सकते हैं और आपके सुख में वृद्धि हो सकती है। गुरु क्या करेंगे? आपके धन में वृद्धि करेंगे, पारिवारिक सुख देंगे, आपके करियर व नौकरी में आपको कोई ना कोई शुभ समाचार दिलवाएंगे। यह गोचर आपके करियर व वित्त के लिए बहुत उत्तम माना जाता है। और मजे की बात यह है कि सूर्य की स्थिति कुंडली के अंदर आपको मान सम्मान व प्रतिष्ठा जरूर दिलवाएगी। लेकिन परिवार वालों के साथ नम्रता का व्यवहार भूल मत जाइएगा। कार्यस्थल पर आपका रुतबा तो बढ़ जाएगा, लोग आपकी सराहना भी करेंगे, लेकिन ईर्ष्या भी उत्पन्न हो जाएगी। अगर मैं देखूं तो मई का महीना जीवन के हर पहलू के लिए अत्यंत सुखदायक रहेगा। चलते हैं अगले महीने जून में। जून का महीना भी शुभ फल देने वाला रहेगा। कार्य में उन्नति के साथ साथ मान सम्मान बढ़ेगा। इस समय आप अपने मित्रों के साथ कुछ परेशानी महसूस कर सकते हैं। आपको लग सकता है वो आपसे कुछ दूर जा रहे हैं। प्रेम संबंधों में भी कुछ खटास आ सकती है। इस समय यदि आप विनम्र रहेंगे तो आपके सभी रिश्ते में मधुरता आ जाएगी, अन्यथा दूरियां बढ़नी आरंभ हो जाएंगी। जून के महीने में शनि के वक्री हो जाने से रिश्तों में अड़चनों का सामना आपको करना पड़ सकता है। यदि कोई वाहन या प्रॉपर्टी खरीदना चाहते हैं तो ये महीना जो है मई और जून का, ये आपके लिए अनुकूल है, कर लीजिएगा जी। चलिए देखते हैं कि जुलाई आपके लिए क्या लेकर आता है। जुलाई सन 2024 कुंभ राशि के लिए सूर्य का कर्क राशि में गोचर आपको कुछ ज्यादा ही उदार बना देगा। आप अपने परिवार की हर छोटी से छोटी जरूरत के लिए खर्चा करने के लिए तैयार रहेंगे, आमादा रहेंगे, चाहे उसकी जरूरत हो चाहे ना हो। इस प्रवृत्ति से बचना चाहिए क्योंकि बाद में यह परेशानी देगी। सूर्य पुनर्वसु नक्षत्र में नवनिर्माण को दर्शाते हैं। आप निश्चित ही प्रॉपर्टी से संबंधित कोई निर्णय ले सकते हैं। विदेश यात्रा के लिए यह समय अनुकूल है। मंगल आपको चतुर्थ भाव में ऊर्जावान बना के रखेगा। आप करियर से संबंधित कोई महत्वपूर्ण निर्णय ले सकते हैं।
हाँ, राहु आपको पथ से भटका सकता है, लेकिन फिर भी आपको जो है कोई महत्वपूर्ण लेने से रोकेगा नहीं। इसीलिए आपको जो है वो किसी न किसी निर्णय से पहले कोई परामर्श लेना चाहिए। चलिए अगले महीने चलते हैं, अगस्त सन 2024। अगस्त सन 2024 में आप अत्यधिक ऊर्जावान महसूस करेंगे। इस समय सूर्य व शनि आमने सामने होंगे, जो आपके लिए एक मानसिक द्वंद्व की स्थिति दिखलाती है। आप अपने जीवन साथी को लेकर परेशानी में रह सकते हैं। इस समय आपकी मानसिक स्थिति के कारण आपको व्यापार और करियर में हानि हो सकती है। यदि आप अपना मानसिक संतुलन बनाए रखेंगे तो ग्रहों की स्थिति आपको सफलता देने में तत्पर होगी, इस महीने नहीं तो अगले महीने, क्योंकि अधिकतर ग्रह अच्छी स्थिति में हैं जो जीवन में संतुलन तो ला ही सकते हैं। आप सिर्फ मानसिक स्थिति के कारण दुविधा महसूस करेंगे। तो चलते हैं अगले महीने, सितंबर सन 2024। सितंबर का महीना आपके लिए लाभप्रद रहेगा। आपको धन की बढ़ोतरी होगी, पैतृक संपत्ति से लाभ की संभावना यहां नजर आती है। इस समय आपको अपनी वाणी पर नियंत्रण रखना पड़ेगा। चंद्र ग्रहण भी लगेगा तो मन को स्थिर रखना पड़ेगा। नेगेटिविटी से दूर रहें, अन्यथा हानि हो सकती है। महीना आपके लिए बहुत अच्छा है, केवल आपको हर स्थिति के अंदर पॉजिटिव बने रहने की आवश्यकता है। तो पिछले महीने और इस महीने यानी सितंबर में भी आपको पॉजिटिव बना रहना आपके लिए ये एक मूल मंत्र है। चलते हैं अगले महीने यानी कि अक्टूबर सन 2024 में। अक्टूबर एक ऐसा महीना है जिसमें आप अनायास ही ऊर्जावान महसूस करेंगे, जिसके कारण आप छोटी मोटी यात्राओं पे बहुत जाएंगे। धार्मिक लाभ भी आपको मिलता रहेगा और पिता की सलाह से लाभ मिलेगा। इस माह में निवेश से भी लाभ मिलेगा, लेकिन पति और पत्नी के संबंधों में खटास आ सकती है, इसको संभाल के रखिएगा, लंबी चल सकती है। इस महीने मंगल भी कर्क राशि में गोचर करेंगे, जो अपने अग्नि तत्व से आपके स्वास्थ्य को प्रभावित कर सकते हैं।
हर स्थिति में पारिवारिक झगड़ों से आपको बचना चाहिए, क्योंकि लाभ नहीं वरन इसमें हानि होगी आपको। प्रॉपर्टी की खरीद फरोख्त जो कि चल रही थी पहले से, वो यहां पर आके पूर्ण हो सकती है। जब सूर्य ग्रहण लगेगा तो वो एक बड़ा इंपॉर्टेंट टाइम होगा जिसके अंदर आपको बहुत सारे भविष्य के निर्णय लेने पड़ सकते हैं। थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा और यदि कोई ज्योतिषी आपको सलाह लेनी है तो उसमें संकोच मत कीजिएगा। नवंबर सन 2024, आइए देखते हैं कि आपकी राशि कुंभ राशि के लिए ये कैसा रहने वाला है। देखिए, ये महीना जो है वो सबके लिए थोड़ा बहुत पॉजिटिव नेगेटिव है। ये महीना प्रॉपर्टी के लिए अच्छा है, भवन के लिए अच्छा है, सुख के लिए अच्छा है, वाहन के लिए अच्छा है। आप भवन या वाहन से जुड़ा कोई निर्णय इसमें ले सकते हैं और ये एक अच्छा समय है क्योंकि सूर्य व गुरु की एक दूसरे पर पूर्ण दृष्टि पड़ती है, जो कि आपको सारी परेशानियों से जो कि पहले से चली आ रही है उसे बाहर ला सकती है। पुरानी जो चीजें रुकी पड़ी हैं उसके अंदर आपको एक धक्का मिलने की संभावना इस महीने में लग जाएगी। और सबसे बड़ी बात यह है कि आपके राशीश शनि जो है वो मार्गी हो जाएंगे, अच्छा समाचार देंगे लाकर। तो ओवरऑल ये आपके लिए अच्छा महीना है। दिसंबर सन 2024 पे चलते हैं, देखें ये आपके लिए यानी कि कुंभ राशि वालों के लिए कैसा महीना रहेगा। देखिए, साल का अंत है, आपके लिए शुभ रहेगा। संतान संबंधी अच्छे समाचार मिलेंगे, सरकार से भी लाभ मिलेगा, सम्मान की प्राप्ति हो सकती है और बिगड़े काम बन सकते हैं। और नए वर्ष की प्लानिंग में मन तत्पर रहेगा, सबसे बड़ी बात यह है। सूर्य और मंगल का षडाष्टक योग आपके लिए नेगेटिव है, जो कि पिता से दूरी ला सकता है। उनकी शारीरिक क्षमताओं में कमी आएगी, वो हॉस्पिटलाइज हो सकते हैं। अपने पिता का ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट बात है ये। तो मैंने आपको बताया कि कैसे आपके महीने चलने वाले हैं, लेकिन मैं थोड़ा सा और बता सकता हूं आपको। और सबसे बड़ी बात क्या कि सन 2024 में कुंभ राशि वालों के लिए प्रेम और जो संबंध होते हैं, रिश्ते, ये कैसे रहने वाले हैं, इसको जानने से आप अपने प्रेम और उसको आप पूरा एनालाइज करके उनको प्लान कर सकते हैं ताकि उसके अंदर कोई परेशानी ना हो।
देखिए, सबसे पहले तो ये जान लीजिए कि यह साल कुंभ राशि के लोगों के लिए शक्ति और नम्रता से भरपूर बनाया हुआ है। पहली छमाही में कड़ी मेहनत, समर्पण और अच्छे वित्त और उसके बहुत अच्छे पॉजिटिव रिजल्ट रहेंगे, जबकि दूसरे छमाही में शांतिपूर्ण पारिवारिक जीवन, रिश्ते और अच्छे स्वास्थ्य को दिखाता है और आप इसके ऊपर भी अच्छा ध्यान देंगे। अच्छे रिश्ते हैं, मजबूत बने रहेंगे, कोई चिंता करने की बात नहीं है। लेकिन अगर हम बात करें प्रेमों की, तो ये साल जो है उतार चढ़ाव के साथ आएगा। प्रेम के अंदर विशेष तौर पे, क्योंकि इसमें पांचवा भाव, द्वितीय भाव, सप्तम भाव जागृत रहता है, इसमें क्या होता है कि छोटी छोटी बातों पर मतभेद हो जाते हैं। तो इसका उपाय यह है कि सरल व्यवहार होना चाहिए और शांति बना के पॉजिटिव एनर्जी का काफी वहन करना चाहिए। अगस्त और सितंबर का महीना सतर्क रहने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसके अंदर ब्रेकेज भी हो सकती है। आप इन महीनों के अलावा अपने प्रियतम का या प्रिय का पूर्ण आनंद अनुभव कर सकते हैं, लेकिन परेशानी जो है वो कह के नहीं आती। ये जो 2 महीने मैंने आपको बताए हैं, इसके अंदर जो है आपके रिश्ते के अंदर ब्रेकेज भी आ सकती है। आपको बहुत सोच विचार के साथ इन महीनों को निकालना होगा, अन्यथा आपके लिए परेशानी का सबब बन सकते हैं। तो चलिए आइए देखते हैं कि कुंभ राशि के लिए करियर और वित्त कैसे रहने वाला है, करियर और फाइनेंस कैसे रहने वाला है। बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आइए देखते हैं। वर्ष 2024 कुंभ राशियों के लिए समानतः सकारात्मक ही है। क्यों? क्योंकि करियर में सफलता है, अच्छा फाइनेंस है, मतलब प्रमोशंस अच्छी हैं, पैसे अच्छे हैं, पारिवारिक आनंद भी आ रहा है, बीच बीच में कुछ परेशानी है लेकिन आ रहा है, वित्तीय स्थिति मजबूत हो रही है और नौकरी और व्यवसाय में उन्नति हो रही है, ये तो बहुत अच्छी बात है। प्रतिस्पर्धा में मेहनत और समर्पण से आपके अपने लक्ष्यों को हासिल करने के जो मार्ग हैं वो प्रशस्त हो रहे हैं। इस साल का मुख्य मंत्र क्या होगा आपके लिए पता है आपको? मेहनत से ही सफलता। तो आप मेहनत करते रहिए और देखिए कि क्या मजा आता है इस महीने, क्योंकि इस साल बहुत बढ़िया रहने वाला है। चलिए मैं थोड़ी सी आपके स्वास्थ्य की भी बात करता हूं कि कुंभ राशि वालों के लिए स्वास्थ्य जो है वो कैसा रहेगा। ठीक है, देखिए, सन 2024 में कुंभ राशि के जातक जो हैं वो स्थिर और अच्छे स्वास्थ्य का आनंद लेंगे। ये पूरा का पूरा वर्ष शक्ति का आशीर्वाद आपको प्राप्त रहेगा। आपका शारीरिक स्वास्थ्य बहुत अच्छा रहेगा, लेकिन अच्छे स्वास्थ्य के लिए स्वस्थ आहार और शारीरिक व्यायाम का नियमित ध्यान रखना आपको चाहिए। मानसिक स्वास्थ्य का ध्यान रखना चाहिए क्योंकि उसके अंदर थोड़ी सी परेशानी मुझे नजर आती है। लेकिन यदि आपने इन सब का ध्यान रखा तो समृद्धि और सुख मिलेगा, जिससे कि मानसिक संतोष आपका बना रहेगा। ठीक है, तो नियमित ध्यानाभ्यास कीजिए, नियमित जो है दिनचर्या को अपनाइए, अच्छा आहार अपनाइए, समय समय पर आध्यात्मिक और मानसिक स्वास्थ्य की सेवाएं लेते रहिए। अपने आत्मविश्वास को बढ़ाने के लिए पॉजिटिव एनर्जी का संचार अपने आसपास कीजिए, पॉजिटिव रहिए, खुश रहिए। ये जो है वो आपके लिए एक मूल मंत्र है जिसका आपको जो है वो पालन करना चाहिए। यदि इसका पालन करते हैं तो आप अवसाद, तनाव, इससे सब दूर रहेंगे और खुलकर अपने दोस्तों या परिवार से बातचीत करते रहेंगे, उनका सहारा भी आपको मिलता रहेगा। तो इन सब के साथ जो है मैं आपको ये कहना चाहता हूं कि ये वर्ष आपके लिए अत्यंत ही पॉजिटिव है। कोई भी चिंता करने की आपको आवश्यकता नहीं है। ध्यान देते रहिए अपना, ताकि आप जो हैं एक अच्छा योगदान समाज में करते रहें। यदि आपका कोई भी प्रश्न हो या आपको कुछ भी सुनना हो या पूछना हो तो आप कमेंट बॉक्स पे कमेंट करने से जो है बिल्कुल ना हिचकिचाएं। मैं उसका हर संभव जो है वो उत्तर देने की कोशिश करूंगा। यदि कुछ और जानना चाहते हैं तो आप मेरी वेबसाइट पे जा सकते हैं जो है vinaybajrangi.com। उस पे भी आपको आपके अधिकांश प्रश्नों का उत्तर मिल जाएगा। कुछ यदि प्रश्न रह जाते हैं तो आप जो हैं वो मेरी वेबसाइट आपकी किस्मत.com पे जा सकते हैं, वहाँ पर भी अपने प्रश्नों को का उत्तर जान सकते हैं। मैं तो आपके लिए हूँ ही उपलब्ध, जब आप चाहें तो आप मुझसे अपॉइंटमेंट लेके मुझसे अपने जीवन को प्लान करने की बातें कर सकते हैं, ताकि आप ये समझ लें कि कहाँ कहाँ पर कैसे कैसे रोड़े हैं और उनको कैसे नेविगेट करना है। अपना ध्यान रखिएगा, अपने परिवार का भी। नमस्कार।